फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक और जॉब अपॉर्चुनिटी के बारे में शेयर करने वाला हूं। पूरी डिटेल में इंफॉर्मेशन इसके देने की कोशिश करूंगा, जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो कवर करूंगा और कैसे अप्लाई करना है सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, प्रिपरेशन से लेके मैं हर चीज़ को बताने वाला हूँ यहाँ पे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं नेम ऑफ द कंपनी. जैसे कि आपको पता ही है IWAI thumbnail में मैंने मेंशन किया हुआ है, Inland Water Authority of India, इसका फुल फॉर्म है IWAI का। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ नेम ऑफ द पोस्ट की तो असिस्टेंट अकाउंट्स का पोस्ट आया है। नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करूँ तो टोटल 8 वैकेंसी आया है, जहाँ पे अनरिजर्व के लिए 3, ओबीसी के लिए 2, 1 EWS, 1 SC and 1 for ST। ये आप नोटिफिकेशन में देख सकते हैं। पे स्केल की बात करूँ तो पे स्केल आपका 35,400 से स्टार्ट होकर 1,12,000 अप्रोक्सीमेटली ये पे स्केल आपका रहेगा। रिवाइज पे स्केल है आपका, यानी एज पर 7th CPC आपका ये पे स्केल है, जहाँ पे आपको 55 टू 60,000 का ग्रॉस सैलरी बनने वाला। एज लिमिट की बात करें तो मैक्सिमम एज यहाँ पे 30 इयर्स रखा गया है। बाकी जो भी आपका यहाँ पे एज क्राइटेरिया के लिए रिलैक्सेशन होता है एज पर गवर्नमेंट रूल, वो सब कुछ आपको मिल जाएगा। जो प्रिपरेशन है आप online dot debit Guru dot com से कर सकते हैं, उनका एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं आप प्ले स्टोर से, और डायरेक्ट विजिट कर सकते हैं online dot debit Guru dot com. अब बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट के, जो कि इसेंशियल क्वालिफिकेशन है। तो यहाँ पे बहुत ध्यान से सुनिएगा, दो तरीके का यहाँ पे मेंशन किया गया है नोटिफिकेशन में, जो आपको मैं बताऊंगा आप क्लियरली ये नीचे आप देख भी सकते हैं। यहाँ पे सबसे पहला जो कंडीशन यहाँ पे दिया गया है, commerce graduate with 3 years of experience in finance accounts, government और अदर रेपुटेड ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि आपका ग्रेजुएशन के साथ यानी बीकॉम के साथ आपके पास 3 साल का एक्सपीरियंस है, चाहे आपका गवर्नमेंट में हो, पीएसयू में है या फिर किसी अच्छे बड़े प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में, तो आप एलिजिबल हैं इस पोस्ट को अप्लाई करने के लिए। पहला कंडीशन है। सेकंड जो है बहुत ही अच्छा यहाँ पे कंडीशन दिया गया और करके है ये ऑप्शन, और इसको ध्यान से सुनिएगा, graduate with CA and CMA, केवल ये मेंशन है यहाँ पे, graduate with CA and CMA, यानी कि आपने ग्रेजुएशन किसी भी स्ट्रीम से किया हुआ है, लाइक आपने बीए किया है, बीकॉम किया है, बीएससी किया है, बीसीए किया है, बीटेक किया है, जिससे भी आपने ग्रेजुएशन किया है, इसके साथ आपके पास अगर सीए और सीएमए दोनों में से किसी का भी इंटरमीडिएट का आपने क्वालिफाइंग किया हुआ है as on date of the closing of this application, so you are eligible for this post। और यहाँ पे there is no requirement of essential experience of 3 years earlier explained, like graduation with 3 years of experience, क्योंकि एक नोटिफिकेशन में और करके लिखा हुआ है graduation plus CA and CMA होना चाहिए आपके पास, तो आप एलिजिबल हैं। तो इम्पॉर्टेंट डेट की बात कर लें तो फिफ्टींथ जनवरी 2021 से एप्लीकेशन ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है और ये लास्ट डेट ऑफ इसका क्लोजिंग 14 फरवरी 2021 को है। 14 फरवरी यानी कि आपका वैलेंटाइंस डे है, उसी डेट पे आपका क्लोजिंग डेट है, तो आप पहले ही अप्लाई कर लीजिए, अदरवाइज़ आपका हो सकता है वैलेंटाइन डे स्पॉइल हो जाए। तो प्लीज़ अप्लाई ज़रूर करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है इसका। तो सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पे बहुत ही सिंपल क्या एज यूजुअल है, आपका ऑनलाइन टेस्ट होने वाला है। जो लोग भी कैंडिडेट यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड होंगे ऑनलाइन टेस्ट में, यानी कि सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में, वो कैंडिडेट्स यहाँ पे ज्वाइनिंग लेटर पाएंगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा जिनका, और वो फाइनली यहाँ पे ज्वाइन करेंगे। अब एग्ज़ाम पैटर्न यानी कि आपका एग्ज़ाम में क्या क्या पूछा जाएगा, तो यहाँ पे दो पार्ट में आपका एग्ज़ाम होने वाला है। पार्ट वन होगा जो आपका यहाँ पे ए बोला गया है नोटिफिकेशन में, पार्ट बी बोला गया है। पार्ट ए बी दोनों मिला के आपका there are total two one twenty questions आपको मिलने वाले हैं। Hundred question related to your finance background syllabus, यानी कि फाइनेंस अकाउंट से related, costing, taxation, GST, company law, आपका एलाइड लॉ, ये सारे से क्वेश्चन बनाए जाएंगे जो इंटरमीडिएट और ग्रेजुएट लेवल के होंगे। पार्ट बी आपका ट्वेंटी मार्क्स का होगा, जहाँ पे आपका मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश, जीके, ये सारी चीज़ें फाइव फाइव मार्क्स के होंगे। So total number of question one twenty, marks one twenty, duration of this test is two hours one twenty minutes आपको मिलेंगे। और यहाँ पे there will be a negative marking of point two five, यानी वन फोर्थ निगेटिव मार्किंग यहाँ पे होने वाला है। टेंटेटिव एग्जाम डेट जो यहाँ पे बताया गया है नोटिफिकेशन में आपका ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल 2021 है। ये चेंज भी होगा या फिर आपका नहीं भी होगा, ये आपको एडमिट कार्ड मिलने से एक हफ्ते दस दिन पहले पता चल जाएगा बाई मेल और मैसेज और अपडेट, जैसे कि मैं देते ही रहता हूँ एग्ज़ाम कब होने वाले हैं, रिजल्ट कब आने वाले हैं, तो उसमें ये सारी चीज़ें मैं आपको बता दूंगा जैसे ही मुझे कोई अपडेट। यहाँ पे अगेन है आपका एप्लीकेशन फ़ीस। तो जनरल और आपका ओबीसी के जो कैंडिडेट्स हैं उनका यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस 500 रखा गया है, और आपका E S C, S T, E W S और पी डब्ल्यू डी जो कैंडिडेट्स हैं उनको 200 का एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे पे करना है। एप्लीकेशन फ़ीस आप ऑनलाइन पे कर सकते हैं अपने net banking, debit card, credit card, जिस मोड से आप पे करना चाहते हैं वो ऑनलाइन आप फीस पे कर सकते हैं। एप्लीकेशन अप्लाई करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जैसा कि लिंक मैंने दे दिया है, और जो प्रिपरेशन है आप online dot debit Guru dot com से कर सकते हैं, उनका एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं आप प्ले स्टोर से, और डायरेक्ट विजिट कर सकते हैं online dot debit Guru dot com, जहाँ पे आप अपने प्रिपरेशन के थ्रू स्ट्रॉन्ग बन सकते हैं। यहाँ पे आपको बहुत सारे मॉक टेस्ट मिलते हैं जिससे आपको पता चलता है कि आपका जो प्रिपरेशन है वो कितने लेवल तक है, आपको और कितना मेहनत करना है, तो उस टेस्ट के थ्रू आप यहाँ पे अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हैं। फ्रेंड्स वंस अगेन आप वीडियो को लाइक कर दें और प्लीज़ शेयर कर दें अपने फ्रेंड के साथ और सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कर दें। चाहे जीएसटी यहाँ पे कोई नहीं लगने वाला है, ना ही कोई यहाँ पे सर्विस चार्ज है। सो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन मिल रही है, तो सब्सक्राइब कर लें चैनल को for further notification and job related information और अदर पीएसयू अपडेट्स के लिए। और लाइक करें ज़रूर, इसमें बहुत मेहनत लगता है, तो एक बार प्लीज़ ज़रूर लाइक कर दें। Thank you.